नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल JARDHARI CLASSES में। दोस्तों यहाँ पे उत्तराखंड वन दरोगा भर्ती के संबंध में एक महत्वपूर्ण अपडेट आया हुआ है और ये दोस्तों अभ्यर्थियों के लिए कहीं ना कहीं एक बहुत बुरी खबर है। यहाँ पे अपडेट ये है दोस्तों कि उत्तराखंड वन दरोगा जो एग्ज़ाम या जो भर्ती थी उसमें टोटल 316 पद थे और ये भर्ती बहुत ही मतलब 2019 से ये भर्ती चल रही है। एक तो इतना लंबा समय भी चल आ, चल गया बीच में और साथ ही साथ इसमें दोबारा भी एग्ज़ाम हुआ। और अब अपडेट ये है दोस्तों कि 316 पद जो इसमें टोटल थे उसमें केवल 105 पद जो कि सीधी भर्ती से भरे जाएँगे, बाकी 211 पद पदोन्नति से भरे जाएँगे। तो 316 की जगह पहले 316 की जो विज्ञापन आया था, 316 पदों के लिए आया था विज्ञापन कि 316 पद वो सीधी भर्ती से भरे जाएँगे। लेकिन अब अभ्यर्थियों के साथ ही कहीं ना कहीं एक खिलवाड़ हो चुका है दोस्तों, क्योंकि अब 211 पदों को पदोन्नति से भरा जाएगा, बल्कि केवल 105 पदों को यहाँ पे सीधी भर्ती से भरा जाएगा। तो जो अभ्यर्थी जो कि जिनका सिलेक्शन हो चुका था और वो आ रहे थे अंडर टू 316, तो उनके लिए कहीं ना कहीं एक ये बहुत बुरी खबर है। हाईकोर्ट ने वन दरोगा भर्ती मामले में सुनवाई के बाद राज्य सरकार को 316 पदों में से 105 पदों को सीधी भर्ती और 211 को पदोन्नति से भरने के आदेश दिए हैं। कोर्ट के इस आदेश के बाद वन आरक्षकों के वन दरोगा बनने और सीधी भर्ती से नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया। और पदोन्नति किसकी होगी, जो कि क्या है, जो वन आरक्षी हैं, जो सीनियर वन आरक्षी होंगे, तो उनका यहाँ पे क्या होगा, पदोन्नति होगी वो 211 पदों पर। मुख्य न्यायाधीश विपिन सांघी एवं न्यायमूर्ति राकेश थपलियाल की खंडपीठ के समक्ष मामले की सुनवाई हुई। वन आरक्षी वन बीट अधिकारी संघ के अध्यक्ष हर्षवर्धन ने हाईकोर्ट में याचिका दायर कर कहा था कि सरकार वन दरोगा के 316 रिक्त पदों को सीधी भर्ती के माध्यम से भर देना चाहती है, इससे वन आरक्षियों को पदोन्नति का अवसर खत्म हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये महत्वपूर्ण अपडेट है यहाँ पे, और ये कहीं ना कहीं दोस्तों अभ्यर्थियों के साथ एक खिलवाड़ है। और आ, क्योंकि एक तो इतना समय लग गया दोस्तों इस भर्ती पर 2019 से लेकर अभी तक, और बीच में फिर धांधली, फिर दोबारा एग्ज़ाम, और अब जाके फाइनली कहीं ये अपने अंतिम चरण में पहुँची थी। तो इसमें एक और यहाँ पे क्या हो चुका है, पेंच फंस चुका है। और अब यहाँ पे जो 316 पद थे वो डायरेक्ट नहीं भरे जाएँगे, सीधी भर्ती से नहीं भरे जाएँगे, बल्कि केवल 105 पद यहाँ पे सीधी भर्ती से भरे जाएँगे। 211 पद दोस्तों यहाँ पे हटा दिए गए हैं, जो 211 पद हैं वो पदोन्नति से भरे जाएँगे। यानी जो अभ्यर्थी हैं जिनका सिलेक्शन हुआ है तो केवल 105 अभ्यर्थियों का ही वहाँ पे क्या हो पाएगा, सिलेक्शन हो पाएगा। तो ये रही दोस्तों आज की महत्वपूर्ण अपडेट। आपको ये अपडेट कैसी लगी, आपका इस बारे में क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।